पहली सुर्खी में आज हम फिर केंद्रीय सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग मंत्री Narayan Rane की बात करेंगे। हमने आपको कल बताया था कि महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री Uddhav Thackeray को लेकर एक आपत्तिजनक टिप्पणी के चलते उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया था। आज़ाद भारत के इतिहास में यह सिर्फ तीसरी बार हुआ था कि कोई केंद्रीय मंत्री गिरफ्तार हुआ हो, लेकिन राणे को जल्द ही रायगढ़ जिले के महाड़ से जमानत मिल गई। 24 अगस्त को ही उन्हें मैजिस्ट्रेट के सामने पेश किया गया, लेकिन पुलिस को रिमांड नहीं मिली और उन्हें न्यायिक हिरासत में रखा गया। इसके बाद राणे के वकीलों ने bail के लिए एक बार फिर से कोशिश की, कहा कि राणे को डायबिटीज है और बीपी की तकलीफ भी रहती है। इस बार राणे को पंद्रह हजार रुपए के बॉन्ड पर रिहा कर दिया गया। राणे को 30 अगस्त और 6 सितंबर को रायगढ़ के पुलिस अधीक्षक कार्यालय में उपस्थित रहना होगा। साथ ही राणे को दोबारा ऐसे वक्तव्य न देने को कहा गया है। पुलिस राणे का वॉइस सैंपल लेना चाहती है क्योंकि वो वीडियो से मैच करना चाहते हैं उसे। इसके लिए अदालत के आदेश के तहत पुलिस को राणे को कम से कम 7 दिनों का नोटिस देना होगा। वैसे राणे की दिक्कतें अभी खत्म नहीं हुई हैं। उनके खिलाफ रायगढ़ के अलावा पुणे सिटी, जलगांव, ठाणे और नासिक में भी एफआईआर दर्ज हैं। इन एफआईआर्स को खारिज करवाने के लिए राणे के वकीलों ने आज बंबई उच्च न्यायालय में याचिका लगाई। सुनवाई के दौरान महाराष्ट्र सरकार ने कहा कि 17 सितंबर तक राणे के खिलाफ कोई दंडात्मक कार्रवाई नहीं की जाएगी। 24 अगस्त को हमने आपको बताया था कि राणे को नासिक पुलिस ने गिरफ्तार किया, लेकिन अब लगता है कि उन्हें रायगढ़ पुलिस ने ही अरेस्ट कर लिया था। उस वीडियो की खूब चर्चा हो रही है जिसमें राणे खाना खा रहे थे और कमरे में उन्हें गिरफ्तार करने के लिए पुलिस भी मौजूद दिख रही है। हमने भी आपको दिखाया था। अब एक और वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें महाराष्ट्र सरकार में परिवहन मंत्री अनिल परब एक फोन कॉल पर पुलिस को राणे को जल्द गिरफ्तार करने के निर्देश देते नजर आ रहे हैं। परब रायगढ़ के पड़ोसी जिले रत्नागिरी के पालक मंत्री भी हैं। उधर भाजपा अब भी अपनी लाइन पर डटी हुई है कि राणे की बात का समर्थन नहीं कर सकते, लेकिन राणे का समर्थन करेंगे। आज Uddhav Thackeray का एक पुराना वीडियो फिर सामने आ गया है जिसमें वो यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को चप्पल मारने की बात कहते नजर आ रहे हैं। ये वीडियो 2018 का है जब Uddhav Thackeray महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री नहीं होते थे। इस वीडियो को शेयर करते हुए अब भाजपा कार्यकर्ताओं ने मांग की है कि Uddhav Thackeray पर भी कार्रवाई होनी चाहिए क्योंकि उन्होंने भी एक चीफ मिनिस्टर के खिलाफ आपत्तिजनक भाषा का इस्तेमाल किया है। इस बात का जिक्र आज राणे ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी किया।
मी जे बोललो होतो, आपल्या देशाबद्दल अभिमान नसेल त्यालाच राष्ट्रीय सण माहीत नसतात. देशाबद्दल सार्थ अभिमान आहे आणि म्हणून मला सहन झाला नाही आणि म्हणून जे व-, बोललो ते आज रेकॉर्डवर आहे. हे महाशय काय बोलले, काय बोलले महाशय, म्हणजे चांगल्या आणि महाशय मुख्यमंत्री ते असं म्हणाले, सेना भवन बद्दल अशी कोण भाषा करेल त्याचं थोबडं तोडा. आदेश दिले, आदेश दिले. हा क्राईम नाही, एकशे वीस बी होत नाही. पत्रकारांना मला शिकवावं, त्यांना अभ्यास नाही कायद्याचा किती आहे शिकवावं, नाही तर मी वकीलच डाव्या बाजूला घेऊन बसलोय. <coughs> सांगा मला, दुसरं एक वाक्य आहे योगी साहेबांबद्दल. हेच मुख्यमंत्री पूर्वी बोलले होते, हा योगी आहे की ढोंगी, चपलाने मारले पाहिजे. सुसंस्कृतपणा. पवार साहेब याला मुख्यमंत्री केलं त्याला सुसंस्कृतपणा बघा.
तो राणे शिवसेना को उसकी बदजुबानी के उदाहरण याद दिला रहे थे। Narayan Rane ने साफ कर दिया है कि वो janashirvad yatra जारी रखेंगे। साथ ही उन्होंने उनके घर पर जुटे शिवसैनिकों से ये सवाल भी किया, क्या आपके घर नहीं है, क्या आपके बीवी बच्चे नहीं हैं? बस इतनी बात ध्यान में रखिए।
पण व्हिडिओ क्लिप मिळेल, पराक्रमी लोकांचा व्हिडिओ क्लिप मला मिळेल आणि मी मिळवीन. आम्ही तिघही मुंबईत नव्हतो. पोलिसांनी जे करायचं ते केलं. घरावर तुम्हाला घरं नाहीत, मुलं बाळा नाहीत, एवढंच आठवणीत ठेवा.
चलते चलते हम करना चाहते हैं एक भूल सुधार भी। कल हमने महाराष्ट्र की राजनीति में सरगर्मी को आने वाले बृहन्मुंबई महानगर पालिका चुनाव से जोड़कर देखा था, बीएमसी चुनाव। तब हमने ये कह दिया था कि मुंबई को लेकर होड़ इसलिए होती है क्योंकि उसका और बाकी महाराष्ट्र का बजट बराबर होता है। ये दरअसल एक भ्रांति है जिसका शिकार मैं खुद भी था। ये आम बोलचाल का हिस्सा है, लेकिन तथ्य इसके विपरीत हैं। महाराष्ट्र का कुल बजट मुंबई के बजट से तकरीबन 10 गुना तक होता है। हाँ, इतना ज़रूर है कि मुंबई का बजट भारत के कई छोटे राज्यों से ज़्यादा है, जैसे अरुणाचल प्रदेश है, गोवा है, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम और त्रिपुरा। हमने इस बार टेबल चेक किया है। एनीवेज, कल जो हमने कहा था उसमें गलती थी और हम उसके लिए माफ़ी चाहते हैं। दूसरी सुर्खी में आज एक बार फिर पंजाब का जिक्र होगा। हमने आपको 24 अगस्त को बताया था कि पंजाब में कैप्टन सरकार के ढाई दर्जन विधायकों और दीगर नेताओं ने कैप्टन को सीएम पद से हटाने का संकल्प लिया था। इनका एक प्रतिनिधिमंडल नई दिल्ली आकर कार्यकारी अध्यक्षा जो कांग्रेस की हैं सोनिया गांधी, उनसे मिलने भी वाला था, लेकिन यह मंडल पहले पहुंचा देहरादून, जहां वो मिला पंजाब प्रभारी हरीश रावत से। यहां इन्हें बता दिया गया कि फिलहाल कैप्टन ही सीएम बने रहेंगे और चुनाव भी उन्हीं के रहते लड़ा जाएगा। आखिरी सुर्खी का संबंध पेगासस मामले से है। आज पश्चिम बंगाल सरकार ने सर्वोच्च न्यायालय को बताया कि जब तक इस मामले में सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई पूरी नहीं हो जाती तब तक उसका दो सदस्यीय पैनल मामले की जांच नहीं करेगा। पश्चिम बंगाल के इस पैनल के अध्यक्ष सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जज जस्टिस मदन बी लोकुर हैं।